देखिए Newton's third law of motion क्या होता है, क्या कहा गया न्यूटन साहब ने कहा to every action there is a equal and opposite reaction. Her action का एक रिएक्शन फोर्स होता है, ठीक है। तो लिखिए according to Newton's third law of motion, to every action there is always equal and opposite reaction. To every action there is always equal and opposite reaction. To every action there is always equal and opposite reaction. मतलब अगर मान लिया क्लास में आपको टीचर ने डांटा, तो ये मान लीजिए मन में आप उसको जद्दबद बकेंगे ज़रूर, नहीं अब आप कहें नहीं नहीं बकेंगे, अगर आप नहीं बकेंगे तो इसका मतलब न्यूटन गलत बोल रहे हैं, ठीक है, तो होना ही होना है। तो जैसे हमने दो बॉडीज ले ली, ए और बी, ठीक है, ए और बी दो बॉडी ले ली, ठीक है। तो अगर ये भाई पहले तो आपस में इंटरेक्ट करना चाहिए ना भाई, टकराएँगे तब होगा ना, ऐसा दूर दूर थोड़ी हो जाएगा जाकर के। तो जब ये टकराई तो बी ने ए पे फोर्स लगाया, तो यहाँ पर हम इंडिकेट कर देते हैं force on A due to B, और ए ने बी पे फोर्स लगाया तो हमने क्या माना, force on B due to A. तो न्यूटन साहब ने कहा कि एफ ए बी जो है, एफ ए बी और एफ बी ए दोनों कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं, लेकिन दोनों आपस में अपोजिट होते हैं, ठीक है। अब यहाँ से एक और कंसेप्ट क्लियर हुआ कि अगर ये दो बॉडी टकराई, ठीक है, ये दो बॉडी टकराई तो टकराने से जो नेट फोर्स हुआ, ए ने बी पे लगाया और बी ने ए पे लगाया, इसको इधर लेके आओ तो F A B plus F B A क्या हो जाएगा, जीरो। तो इस सिस्टम का नेट फोर्स क्या है, जीरो। अगर आपस में इंटरेक्टिंग बॉडी है, टकरा रही, कोलाइड कर रही हैं, तो उनके अंदर का जो नेट फोर्स होता है वो हमेशा जीरो होता है, ठीक है। तो लिखिए इसको, यहाँ लिख देंगे force on A due to B, force on A due to B, क्या माना हमने, एफ ए बी, और force on B, force on B due to A हम मानेंगे एफ बी ए, और by Newton's third law of motion, Newton's third law of motion ये लिख देंगे आप, F A B is equal to minus F B. अभी ये डेरिवेशन नहीं है, अभी डायरेक्ट ऐसे लिखा गया है। देखिए न्यूटन के नियम के लिमिटेशंस क्या हैं, मतलब लिमिटेशन का मतलब कहाँ कहाँ वो फॉलो नहीं करते, कहाँ कहाँ वो फेल हो जाते हैं। सबसे पहले कह रहे हैं कि अगर हम कोई घटना ऑब्जर्व कर रहे हैं, ठीक है, तो न्यूटन का नियम पहला क्या कहता है कि भाई अगर सिस्टम पे फोर्स नहीं लग रहा है, ठीक है, किसी भी सिस्टम पे कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं हो रहा है, तो वो जिस अवस्था में है वैसे ही रहेगा। रेस्ट में है तो रेस्ट में रहेगा, अगर यूनिफॉर्म मोशन में है तो यूनिफॉर्म मोशन में रहेगा, ठीक है। सेकंड लॉ क्या कहता है कि भाई फोर्स अप्लाई हुआ तो F proportionate delta P upon delta T होता है, rate of change of momentum होता है। थर्ड अभी बता चुके हैं। तो पहला नियम के हिसाब से या सेकंड नियम के हिसाब से देखिए, अगर हम ऑब्जर्व कर रहे हैं तो ऑब्जर्व में के लिए कहीं खड़े होंगे ना हम, जैसे सिस्टम पे खड़े होंगे ना, जिस सिस्टम पे खड़े होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, फ्रेम ऑफ रेफरेंस, बताया था ना। तो अगर ऑब्जर्वर यानी उस घटना को ऑब्जर्व करने वाला व्यक्ति ऐसे फ्रेम ऑफ रेफरेंस में है जो एक्सेलरेट हो रहा है, जिसपे एक्सेलरेशन है, तो जो भी घटना वो देखेगा उस वहाँ पर Newton's law वायलेट हो जाएगा, नहीं वहाँ वो जो है सही नहीं रहेगा, Newton's law फॉलो नहीं करेगा, ठीक है। तो पहला पॉइंट लिखिए, if an observer, if an observer is in a uniformly accelerated frame, if an observer is in a uniformly, तो वो ध्यान से सुना करें बोला क्या जा रहा है, ठीक है, is in a uniformly, uniformly accelerated frame of reference, uniformly accelerated frame of reference, then for him, for him Newton's first and second law would appear to violate it. Newton's and first, first and second law does not hold, लिखिए does not hold, ये होल्ड नहीं करेंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि क्या न्यूटन के नियम सबके लिए फेल है? नहीं साहब, उसी घटना को आप देख रहे हैं, लेकिन आप जिस फ्रेम ऑफ रेफरेंस से देख रहे हैं वो एक्सेलरेटेड नहीं है, ठीक है, तो वहाँ पर होल्ड करेगा। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, न्यूटन फर्स्ट सेकंड लॉ तभी होल्ड करेंगे जब व्यक्ति देखने वाला किसी घटना को, भाई मोशन की बात हो रही है ना, कोई बॉडी मोशन कर रही है तो मोशन में जो नियम लग रहे हैं वो न्यूटन के लग रहे हैं नहीं लग रहे हैं, यही तो हमको देखना है। तो ये कह रहे हैं कि अगर जो व्यक्ति है वो इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो, यानी लॉ ऑफ इनर्शिया को फ्रेम ऑफ रेफरेंस फॉलो करता हो, तो Newton's law वैलिड होंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, Newton's first and second laws are valid, Newton's first and second law are valid only if the observer is present in the inertial frame, if the observer is present in the inertial frame, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, थर्ड पॉइंट क्या है? अब देखिए ये कह रहे हैं कि मान लिया in F is equal to M A, ये अगर फार्मूला है और मास चेंज हो रहा है तब भी ये Newton's law fall the hold नहीं करेगा, ठीक है। अभी अब आप कहेंगे सर मास कहाँ से चेंज हो जाएगा, अब इस बारे में बात कर रहे हैं। लिखिए in F is equal to M A, in F is equal to M A, it would not hold, it would not hold if mass of the body does not remains constant, if the mass of the body does not remains constant, यानी अगर बॉडी का मास कांस्टेंट नहीं है तो ये जो फार्मूला है वो होल्ड नहीं करेगा, सही नहीं है, डज not remains constant. मतलब आप कहेंगे भाई मास कहाँ से चेंज हो जाएगा, ऐसा तो है नहीं कि कोई बॉडी चल रही होगी और बीच बीच में हम उसमें मिट्टी लगाते रहें और वजन हो जाओ और वजन हो जाओ। देखिए आइंस्टीन साहब ने कहा था कि ऐसा हो सकता है। कैसे? उन्होंने कहा था अगर बॉडी की जो स्पीड है ना वो स्पीड ऑफ लाइट के इक्विवेलेंट हो जाए तो आप जानते हैं अगर किसी बॉडी का रेस्ट मास एम नॉट है और वो वी वेलोसिटी चल रही है, वेलोसिटी कौन सी, स्पीड ऑफ लाइट के इक्विवेलेंट, तो उसका मास जो हो जाता है वो one minus V square upon C square हो जाता है, बढ़ जाता है घट जाता है, हैं? यानी कि जो मास उसका हो जाएगा वो रेस्ट मास से ज़्यादा हो जाएगा। अब बॉडी चलती जा रही है, वी चेंज होता जा रहा है उसका, वी कौन सा, स्पीड ऑफ लाइट के इक्विवेलेंट, तो एम चेंज होता रहेगा। तो कहना न्यूटन का नियम वहाँ फॉलो नहीं करता है, क्योंकि न्यूटन की Physics का नाम ही है क्लासिकल Physics. आपने क्लासिकल Physics, ये क्लासिकल सॉन्ग सुने होंगे, वैसे उन्हें राधा बोलना है तो रा ऐसे ऐसे बहुत तेज बोलते रहते हैं ना। अब तो राधा घर से उठी और घर पहुंच गई तब बोले धा, तब पता चला राधा को बुला रहे थे, ऐसा होना ना। तो न्यूटन का नियम जो है वो क्लासिकल Physics होता है, वो वैलिड ही तब होगा जब स्पीड ऑफ लाइट जो है वो बैलगाड़ी की स्पीड हो, मतलब स्पीड ऑफ लाइट से ऑब्जेक्ट की जो स्पीड है वो स्पीड ऑफ लाइट से बहुत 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 कम हो, ठीक है। तो ये पॉइंट हुआ। नेक्स्ट लिखिए न्यूटन का थर्ड नियम। थर्ड नियम भाई देखिए, थर्ड नियम तब, तब तक वैलिड रहेगा जब तक बॉडी कुछ नज़दीक रहेगी। अभी हम गलती से बता गए कि वो इंटरेक्ट टकराना चाहिए, वो गलती से बता गए, ठीक है। टकराना जरूरी नहीं है। अगर दो बॉडी ऐसे हैं मान लिया, ठीक है, ऐसे हैं और इसमें ग्रेविटेशनल फील्ड में है, आपस में एक दूसरे की ग्रेविटेशनल फील्ड में है, तो ये बॉडी इसको अट्रैक्ट करेगी एफ ए बी और ये बॉडी इसको अट्रैक्ट करेगी एफ बी ए, दोनों अट्रैक्ट करेंगे ना ग्रेविटेशन फील्ड की वजह से, ठीक है।
तो यानी कि ये दोनों फोर्स कैसे हैं, इक्वल एंड अपोजिट, ठीक है। तो ये भी न्यूटन का थर्ड नियम फॉलो करता है, लेकिन एक शर्त है कि बहुत दूर बॉडी नहीं होनी चाहिए। अगर बहुत दूर बॉडी होती है तो ये यहाँ पर फॉलो नहीं करता है। तो नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, Newton's third law does not hold good, मतलब फॉलो हल्का फुल्का कर जाए अलग की बात है, लेकिन वो वायलेट करेगा। Newton's third law does not hold good if two bodies are, are placed at large distance, at large distance, ठीक है, लार्ज डिस्टेंस, और बहुत क्लोज होंगे तब भी नहीं होगा, मतलब एटॉमिक जो साइज की अगर होंगी, बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स होंगे। तो नेक्स्ट लिखिए, Newton's third law does not hold good, Newton's third law, हाँ, फिर नेक्स्ट पॉइंट है Newton's third law does not hold good, does not hold good for the particles of atomic dimensions, for the particles of atomic dimensions, मतलब बहुत छोटे साइज के अगर डायमेंशंस हैं, वेरी वेरी स्मॉल पार्टिकल्स, तो उनके लिए भी लागू नहीं होता है। तो ये आपका एटॉमिक डायमेंशन, डायमेंशन का मतलब वही हाई इंटर वाला डायमेंशन नहीं है, डायमेंशन मतलब साइज भी होता है, ठीक है। इसके बाद एक पॉइंट और है इसमें, वेट एंड मास, इसके बारे में आप जानते हैं इसलिए हम बात नहीं करेंगे इसकी। Weight and mass, mass particle का होता है जो क्वांटिटी उसके अंदर होल्ड करता है, तो लिख लो अच्छा, वेट एंड मास। तो क्वांटिटी ऑफ मैटर जो होता है उसके अंदर उसको हम मास कहते हैं, और वो फोर्स जो बॉडी के ऊपर जो अर्थ लगाती है उसको हम कहते हैं वेट। तो लिखिए the quantity of matter, the quantity of matter, ये वेट एंड मास एक साथ लिखिएगा, quantity of matter which a body contains, the quantity of matter which the body contain is called mass, is called mass, ठीक है। तो उसी तरीके से कह सकते हैं कि भाई हाँ, वो यही बात हम कहेंगे। और पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, weight, weight of the body, weight of the body is the gravitational force, is the gravitational force <clears throat> exerted by the earth, <clears throat> exerted by the earth and given by W is equal to mg, given by W is equal to mg. <clears throat> ठीक है, मास किसी बॉडी का की इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है, मतलब कांस्टेंट रहता है, और वेट लोकेलिटी पे डिपेंड करता है। तो पैराग्राफ चेंज करके लिख लीजिएगा, mass is the intrinsic property of the body, intrinsic property of the body, while weight of the body is different, weight of the body is different, different at in different localities, in different localities. क्यों? As small g varies from place to place, as small g varies from place to place, क्योंकि स्मॉल जी की value place to place vary करती है, इसलिए जो वेट की वैल्यू भी चेंज होती रहती है। तो ये Laws of motion का कंसेप्ट हुआ जा करके, ठीक है।